मिलियंस में जो स्पर्म्स हैं दौड़ लगाते हैं और कोई एक स्पर्म ही कामयाब होता है उस अंडे के अंदर जाने के लिए। और जैसे ही वो इस, ये स्पर्म उस अंडे के अंदर चला जाता है तो इस प्रक्रिया को फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो हम बात करने वाले हैं वीक ऑन वीक कैसे ये जो फीटस है वो कैसे ग्रोथ करता है, हफ्ते दर हफ्ते कौन-कौन से ऑर्गन्स डेवलप होते हैं और कैसे कैसे इसका साइज बढ़ता है। तो पहले बात करते हैं पहले से चौथे हफ्ते के बीच क्या होता है। सबसे पहले प्लेसेंटा बनता है। प्लेसेंटा वो ऑर्गन है जो बच्चे को माँ के ब्लड के थ्रू न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है, यानी कि खाना पीना प्रोवाइड करता है, और उसी पे जो बच्चा है वो ग्रो करता है और सारा न्यूट्रिशन इसी के थ्रू उसको मिलता है। और करीब एक महीने के बाद यानी कि चार हफ्ते के बाद जो बच्चे का साइज़ है, ये जो भ्रूण का साइज़ है वो करीब सिर्फ चौथाई इंच के बराबर होता है। उसके बाद पाँचवें से आठवें हफ्ते के बीच जो सबसे पहले ऑर्गन बनता है ब्रेन, ब्रेन का डेवलपमेंट शुरू हो जाता है पाँचवें हफ्ते के बाद। उसके बाद दूसरे ऑर्गन्स भी डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, जैसे कलाई, हाथ, पैर। और उसके बाद जो नर्वस सिस्टम है वो डेवलप होना शुरू होता है और करीब आठवें हफ्ते तक ये अच्छी तेज़ी से डेवलप हो चुका होता है। पाँचवें से आठवें हफ्ते में ही ये डिसाइड हो जाता है कि बच्चा मेल होगा या फीमेल होगा और उसके जो genital organs हैं वो डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। और आठ हफ्ते पूरे होते होते जो बच्चे की लेंथ है वो करीब तीन सेंटीमीटर तक हो जाती है और जो वज़न है वो करीब एक ग्राम होता है। नौ से बारहवें हफ्ते के बीच जो फिंगर नेल्स हैं, टो नेल्स हैं, वो डेवलप होना शुरू हो जाते हैं और भ्रूण के जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो भी डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। और इसी समय में जो बच्चे की बोन्स हैं अब वो डेवलप होना शुरू हो जाती हैं। उससे पहले बच्चा सिर्फ एक मांस का लोथड़ा होता है। और नौवें से बारह हफ्ते के बीच में बच्चा उतना स्ट्रोंग हो जाता है कि वो अपने हेड को जो है वो होल्ड करने लगता है अंदर। फिर तेरह से सोलह हफ्ते के बीच में बच्चे का नेक, एंकल, रिस्ट ये फॉर्म्ड हो जाते हैं। इसी समय में जो बाल हैं वो उगना शुरू हो जाते हैं और जो आइज़ हैं वो डेवलप होना शुरू हो जाती हैं, यानी कि आइज़ भी इसी वीक्स में फॉर्म्ड होती हैं तेरह से सोलह हफ्ते के बीच में। और बच्चा अब तेज़ी से बढ़ने लगता है, थोड़ा उसका वज़न बढ़ने लगता है और जो मसल्स हैं वो ग्रो करने लगती हैं, बोन्स के ऊपर मसल्स फैलने लगती हैं। और इसी समय में मदर जो है वो बच्चे की मूवमेंट को भी फील करना शुरू कर देती है। उसके बाद सत्रह से जो बीसवां हफ्ता होता है, इसमें जो बच्चे का दो हफ्ते का वज़न था लगभग उससे दो गुना वज़न हो जाता है, क्योंकि अब बच्चे की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से हो रही होती है। और बच्चा यहाँ पे स्ट्रेचिंग करना शुरू कर देता है, यहाँ तक कि किकिंग करना शुरू कर देता है और यहाँ पे माँ को बच्चे की किक भी फील होना शुरू हो जाती है। और बच्चे के लंग्स जो हैं वो भी सत्रह से बीस हफ्ते के बीच में ही डेवलप होते हैं और जो स्किन का कलर है अब वो रेडिश होना शुरू हो जाता है इस ड्यूरेशन के दौरान। उसके बाद इक्कीस से चौबीस हफ्ते के बीच में जो आंखें हैं वो पूरी डेवलप हो जाती हैं और जो आईलिड्स आ जाते हैं और बच्चा आंखों को ब्लिंक भी कर सकता है।
और जो एम्ब्रियो या बच्चे का साइज़ है वो इस समय पे आके करीब 12 इंच तक हो जाता है। 25वें से 28वें हफ्ते में बच्चे की ग्रोथ होती है, बाकी ऑर्गन्स भी बढ़ने लगते हैं और जो साइज़ है वो करीब 15 इंच तक हो जाता है और बच्चा जो है वो अपने आप को स्टेबलाइज करने लगता है। इस समय में बच्चा महसूस करने शुरू कर देता है, वो रिएक्ट करना शुरू करता है। इवन बाहर के एनवायरनमेंट पे अगर माँ खुश होती है तो उसको भी खुशी का एहसास होता है, माँ दुखी होती है, पेन में होती है तो उसको भी इस पेन का या दुख का एहसास होता है। यहाँ तक कि जैसे साउंड्स, म्यूज़िक, ये सब भी बच्चा महसूस कर सकता है और उसकी सेहत पे भी इसका असर पड़ता है। उनतीस से तीसवें हफ्ते के बीच जो बच्चे की हार्ट बीट है, इवन आप बाहर से भी सुन सकते हैं, अगर आप कान लगाते हैं मदर के पेट को तो आपको बच्चे की हार्ट बीट सुनाई देने लगती है। और इस समय में बच्चा इवन अपना अंगूठा भी सक करता है पेट के अंदर। ये सारा जो प्रक्रिया है ये उनतीस से और बत्तीस हफ्ते के बीच की प्रक्रिया है। इस समय में यानी कि उनतीस से बत्तीसवें हफ्ते के बीच जो बच्चे का वज़न है करीब वो बारह सौ से कुछ तेरह साढ़े तेरह सौ ग्राम तक हो जाता है। तैंतीस से छत्तीसवां हफ्ता आते आते जो बच्चे की लंबाई है वो करीब 19 इंच तक हो जाती है और बेबी जो है अभी पूरा डेवलपमेंट फेज में आ जाता है। और इस समय में बच्चा माँ के पेट के अंदर बिल्कुल ऐसे रिएक्ट करता है जैसे न्यू बॉर्न बेबी। बच्चा पलकें झपकाता है, आंखें खोल भी सकता है, जब सोता है तो आंखें बंद करता है और जब जागता है तो आंखें खोल के रखता है। और इस समय पे जो बच्चे का वेट है करीब वो दो से ढाई किलो के आसपास हो जाता है। इसके बाद सैंतीस से चालीसवें हफ्ते में बच्चा पूरा ग्रो कर चुका होता है। अब उसके लिए स्पेस की कमी हो जाती है। माँ के पेट के अंदर जो पानी भरा होता है उसी के अंदर ये फ्लोट कर रहा होता है और जो बच्चे का सर है वो नीचे की तरफ आ जाता है और बच्चे का सर नीचे होता है, इसी को नॉर्मल पोजीशन माना जाता है। अगर बच्चे का सर नीचे नहीं होता है तो ये एबनॉर्मल पोजीशन होती है और ये सिजेरियन सेक्शन ऑपरेशन का कारण भी बन सकता है। और जैसे ही समय नज़दीक आता है बच्चा जो बर्थ कैनाल है उसका सर नीचे जाने लगता है और फिर मदर को पेन आने लगते हैं जिनको लेबर पेन कहते हैं, और यहाँ से फिर डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और फिर आपको खुशखबरी सुनाई देती है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी भरा लगा होगा। अगर वाकई आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पहली बार आए हैं तब तो आपको बिल्कुल बनता है कि चैनल सब्सक्राइब करें, और जो लोग वीडियोस देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते उनको रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो दैट आपको सारे इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस समय पे मिलते रहें। Thank you.